हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो आप सब? तो आपके एग्जाम में एक क्वेश्चन रिपीटेडली एवरी shift में पूछा जा रहा है कि आपके रिसर्च के कितने स्टेप्स होते हैं, कौन-कौन से स्टेप्स होते हैं आपके रिसर्च के और उनका क्रोनोलॉजी ऑर्डर क्या है। ये आपका क्वेश्चन एवरी shift में ऑलमोस्ट पूछा ही जा रहा है इस बार के एग्जाम में। तो आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कि रिसर्च के कितने स्टेप्स होते हैं और कौन-कौन से स्टेप्स होते हैं और उन स्टेप्स के अंदर हम बेसिकली करते क्या हैं। तो एक ओवरव्यू देखेंगे हम steps of research का इस वीडियो के अंदर, ठीक है। तो आपके रिसर्च में टोटल सेवन स्टेप्स होते हैं। आपको किसी बुक के अंदर टोटल एट स्टेप्स भी दिख सकते हैं, किसी में आपको नाइन भी देखने को मिलेंगे, लेकिन जो मेजर स्टेप्स होते हैं वो यही सेवन स्टेप्स होते हैं जो आज मैं आपको बताने वाली हूँ, है ना। तो टोटल सेवन स्टेप्स होते हैं आपकी रिसर्च के अंदर। सबसे पहला स्टेप है आपका प्रॉब्लम फॉर्मुलेशन। प्रॉब्लम फॉर्मुलेशन में आप क्या करते हो, जो आपकी प्रॉब्लम है, मतलब जो आपका टॉपिक है जिसके ऊपर आप रिसर्च करने वाले हो, जिसके ऊपर आप अपने पूरे चार पाँच साल स्पेंड करने वाले हो, वो टॉपिक क्या है, वो मेजर प्रॉब्लम क्या है, उसको आप डिफाइन करते हो। भाई कोई प्रॉब्लम होगी उसके ऊपर ही तो आप रिसर्च करोगे ना। रिसर्च का मतलब क्या होता है, रिसर्च यानी कि अगेन किसी चीज़ के ऊपर खोज करना, दोबारा से वापस किसी चीज़ के ऊपर खोज करना। तो आप दोबारा से किसी चीज़ पे खोज कब करोगे, जब आपको किसी चीज़ के अंदर कोई कमी दिखेगी, कोई प्रॉब्लम दिखेगी, है ना। जब कोई प्रॉब्लम ही नहीं होगी तो फिर आप रिसर्च क्यों करोगे। तो जब हमको किसी चीज़ के ऊपर रिसर्च करनी होती है तो हमारे पास में एक स्पेसिफिक प्रॉब्लम होती है, उस प्रॉब्लम के ऊपर फिर हम रिसर्च करते हैं। तो सबसे पहला स्टेप होता है हमारा प्रॉब्लम फॉर्मुलेशन, कि हम कोई एक प्रॉब्लम ढूंढते हैं कि मेरे को इस एरिया के अंदर ये प्रॉब्लम मिली है और इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन मुझे निकालना है, तो अब उस प्रॉब्लम के ऊपर मैं अपनी रिसर्च करने वाली हूँ। तो वो पहला स्टेप होता है आपका प्रॉब्लम फॉर्मुलेशन का, कि आप सबसे पहले अपनी प्रॉब्लम को फॉर्मुलेट करते हो कि आपकी प्रॉब्लम क्या है, आपकी समस्या क्या है, ठीक है। सेकेंड स्टेप होता है आपका लिटरेचर रिव्यू। अब लिटरेचर रिव्यू क्या होता है, लिटरेचर रिव्यू होता है आपका साहित्य की समीक्षा। साहित्य की समीक्षा क्या होती है, अब आप जिस भी प्रॉब्लम के ऊपर रिसर्च करने वाले हो या फिर जिस भी टॉपिक के ऊपर रिसर्च करने वाले हो, उसके ऊपर आपको पता कैसे चलेगा, उसके बारे में आपको मटेरियल कहाँ से मिलेगा, इन्फॉर्मेशन या फिर नॉलेज कहाँ से मिलेगी, उस चीज़ के बारे में आपको जानकारी कहाँ से मिलेगी। आप अलग-अलग बुक्स पढ़ोगे, आप ऑफलाइन बुक्स पढ़ोगे, आप ऑनलाइन मटेरियल को ढूंढोगे, ऑनलाइन आप स्टडी मटेरियल को फाइंड आउट करोगे, तभी तो आपको जानकारी मिलेगी ना उस चीज़ के बारे में। तो ये आता है आपका लिटरेचर रिव्यू के अंदर, यानी कि साहित्य की समीक्षा के अंदर। सेकंड स्टेप जो है आपका लिटरेचर रिव्यू का, उसके अंदर हम क्या करते हैं, डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें पढ़ते हैं, अलग-अलग बुक्स पढ़ते हैं, मैगजीन्स पढ़ते हैं, जर्नल्स पढ़ते हैं, ताकि हमको उस टॉपिक के बारे में जानकारी प्राप्त हो कि भाई अभी तक उस टॉपिक के ऊपर क्या-क्या रिसर्च हो चुकी है, क्या-क्या जानकारी प्राप्त है हमारे पास में ऑलरेडी, और अब हम और नई जानकारी क्या निकाल सकते हैं रिसर्च करके उस टॉपिक के ऊपर। तो ये होता है आपका लिटरेचर रिव्यू। थर्ड होता है आपका हाइपोथेसिस।
थर्ड स्टेप में हम क्या करते हैं, हमारी हाइपोथेसिस बनाते हैं। अब हाइपोथेसिस क्या होती है? हाइपोथेसिस होती है आपकी टेंटेटिव सोल्यूशन। टेंटेटिव सोल्यूशन का क्या मतलब है? टेंटेटिव का मतलब है आपका टेम्पररी, जो चीज टेम्पररी है यानी कि कुछ समय तक है, कुछ समय के बाद वो चीज बदल भी सकती है, है ना। तो हाइपोथेसिस होती है आपकी टेम्पररी सोल्यूशन यानी कि टेंटेटिव सोल्यूशन। अब आपने जो फर्स्ट स्टेप के अंदर अपनी प्रॉब्लम को फॉर्मुलेट किया था, उस प्रॉब्लम का आपको अपने आप से ही एक सोल्यूशन ढूंढना पड़ेगा कि भाई ये मेरी प्रॉब्लम है तो मेरे हिसाब से मेरी इस प्रॉब्लम का ये सोल्यूशन हो सकता है। आपको खुद को ही एक सोल्यूशन निकालना होगा और फिर आप क्या करोगे, बाद में उस सोल्यूशन को ही आप टेस्ट करोगे और फिर चेक करोगे कि जो आपने सोल्यूशन निकाला था, जो आपने हाइपोथेसिस बनाई थी, क्या वो हाइपोथेसिस आपकी सही थी या फिर नहीं थी, है ना। तो ये टेंटेटिव सोल्यूशन ही आपकी हाइपोथेसिस कहलाती है। तो आप थर्ड स्टेप में क्या करते हो, हाइपोथेसिस को फॉर्मुलेट करते हो। फिर आप फोर्थ स्टेप में क्या करते हो, फोर्थ स्टेप के अंदर आप प्लानिंग करते हो यानी कि रिसर्च की डिजाइन बनाते हो। अब आप जब चार पाँच साल अपने एक टॉपिक के ऊपर रिसर्च करने वाले हो तो आप ऐसे ही थोड़े ना अपने चार पाँच साल कुछ भी कर दोगे रिसर्च के अंदर। आपको सबसे पहले आपके पास में एक प्लान होना चाहिए कि भाई मैं पहले ये करूंगी, फिर मैं ये करूंगी, फिर मैं ये करूंगी और ऐसे धीरे धीरे करके मैं अपनी रिसर्च को आगे लेके जाऊंगी, है ना। तो वो आता है आपका प्लानिंग के अंदर यानी कि आपकी रिसर्च की डिजाइन के अंदर। तो रिसर्च की डिजाइन में आप क्या करते हो, एक पूरा प्लान बनाते हो कि मैं ऐसे डेटा कलेक्ट करूंगी। अब डेटा कलेक्ट करने के आपके अलग-अलग तरीके होते हैं, तो मैं कौन से तरीके से किस तरीके से डेटा को कलेक्ट करूंगी, फिर उसके बाद में मैं क्या करूंगी, उसके बाद में मैं क्या करूंगी, है ना। तो आप पूरा एक अपना प्रोसीजर बनाओगे, पूरा एक प्लान बनाओगे कि मैं अपने इन पाँच सालों के अंदर अपनी रिसर्च वर्क को कैसे करूंगी, ठीक है। तो उसको आ-, वो कहते हैं आपकी रिसर्च की डिजाइन यानी कि आपकी प्लानिंग, ठीक है। नेक्स्ट स्टेप में आप क्या करते हो, अगले स्टेप में आप अपनी रिसर्च को कैरी फॉरवर्ड करते हो, यानी कि अब आप रिसर्च करना स्टार्ट करोगे। अब रिसर्च करना स्टार्ट कैसे करोगे, आप डेटा को कलेक्ट करोगे। अब आपने प्लान बना लिया कि मैं ऐसे डेटा को कलेक्ट करूंगी, इस मेथड से कलेक्ट करूंगी, यहाँ यहाँ से कलेक्ट करूंगी, है ना। तो अब अगले स्टेप में आप क्या करोगे, डेटा को कलेक्ट करना शुरू करोगे। अब डेटा को कलेक्ट करने के आपके अलग-अलग मेथड्स होते हैं। आपका ऑब्जर्वेशन मेथड होता है। ऑब्जर्वेशन मेथड में आप क्या करते हो, जो रिसर्चर है वो अपने रेस्पोंडेंट्स को क्या करता है, यानी कि जो उसके पार्टिसिपेंट्स हैं, जो उसकी रिसर्च में पार्टिसिपेट कर रहे हैं, उनको क्या करता है, ऑब्जर्व करता है और फिर ऑब्जर्व करने के बाद में वो डेटा को कलेक्ट करता है, ठीक है। दूसरा तरीका होता है आपका इंटरव्यू का। अपने रिस्पोंडेंट्स का इंटरव्यू लेके रिसर्चर क्या करता है, डेटा को कलेक्ट करता है। अब इंटरव्यू लेने के भी दो तरीके होते हैं, एक होता है आपका टेलीफोनिक इंटरव्यू, एक होता है आपका पर्सनल इंटरव्यू। टेलीफोनिक इंटरव्यू नाम से ही लिखा हुआ है टेलीफोनिक, यानी कि आप फोन पे किसी का इंटरव्यू ले रहे हो और उसे सवाल पूछ रहे हो।
और फिर वो फ़ोन पे ही आपको उन सवालों के जवाब दे रहा है। वो होता है आपका टेलीफोनिक इंटरव्यू। पर्सनल इंटरव्यू क्या होता है, जिसमें आप पर्सनली उस आदमी के पास में जाते हो, उससे सवाल पूछते हो और फिर वो पर्सनली उन सवालों का जवाब आपको देता है, तो वो होता है आपका पर्सनल इंटरव्यू, है ना। फिर एक होता है आपका क्वेश्चनर। क्वेश्चनर क्या होता है, इसके अंदर आप काफी सारे क्वेश्चंस लिख के लेके जाते हो अपने रिस्पोंडेंट्स के पास में और फिर आपके जो रेस्पोंडेंट्स हैं यानी कि जो आपके पार्टिसिपेंट्स हैं, जो आपकी रिसर्च में पार्टिसिपेट कर रहे हैं, वो उन क्वेश्चंस का जवाब लिख के देंगे आपको और फिर उन जवाबों के थ्रू आपको क्या मिलेगा, डेटा मिलेगा, है ना, आपको इन्फॉर्मेशन मिलेगी। तो ऐसे कुछ तरीके होते हैं जिसके थ्रू आप डेटा को कलेक्ट कर सकते हो। डेटा को कलेक्ट करने के बाद में सिक्स्थ स्टेप के अंदर आप क्या करते हो, उसी डेटा को एनालाइज करते हो और हाइपोथेसिस की टेस्टिंग करते हो। अब आपने जो डेटा कलेक्ट किया है, कहीं उसमें कोई एरर्स तो नहीं है, कोई गलतियां तो नहीं है, उसको आप चेक करते हो अपने एनालिसिस स्टेप के अंदर, यानी कि सिक्स्थ वाले स्टेप के अंदर। और सिक्स्थ वाले स्टेप में ही आप क्या करते हो, अपनी हाइपोथेसिस को टेस्ट करते हो। जो आपने थर्ड स्टेप के अंदर हाइपोथेसिस बनाई थी, यानी कि आपका टेंटेटिव सोल्यूशन जो आपने बनाया था, उसको आप टेस्ट करते हो अपने सिक्स्थ वाले स्टेप के अंदर। अब हाइपोथेसिस को टेस्ट करने के काफी सारे अलग-अलग मेथड्स होते हैं, यानी कि अलग-अलग टेस्ट होते हैं। टी टेस्ट होता है आपका, एफ टेस्ट होता है आपका, जी टेस्ट होता है आपका, काई स्क्वायर टेस्ट होता है आपका, काफी सारे अलग-अलग टेस्ट होते हैं, है ना। तो फिर आप सिक्स्थ वाले स्टेप में क्या करते हो, अपने डेटा को एनालाइज करते हो और अपनी हाइपोथेसिस की टेस्टिंग करते हो। अब हाइपोथेसिस की टेस्टिंग के टाइम पे आपकी मेजरली दो तरीके की हाइपोथेसिस होती है। एक होती है आपकी नल हाइपोथेसिस, दूसरी होती है आपकी अल्टरनेटिव हाइपोथेसिस, ठीक है। तो आप हमेशा अपनी नल हाइपोथेसिस को ही टेस्ट करते हो, इस बात को याद रखना कि आप हमेशा अपनी नल हाइपोथेसिस को ही टेस्ट करते हो। फिर नल हाइपोथेसिस का जो भी सोल्यूशन निकलता है उसके अकॉर्डिंग आप ये चेक करते हो कि अब आप नल हाइपोथेसिस को एक्सेप्ट करोगे या फिर इसको रिजेक्ट करोगे। अगर आपने नल हाइपोथेसिस को एक्सेप्ट करा, इसका मतलब तो जो आपकी दूसरी वाली हाइपोथेसिस है यानी कि जो अल्टरनेटिव हाइपोथेसिस है वो ऑलरेडी रिजेक्ट हो जाएगी। और अगर आपकी नल हाइपोथेसिस रिजेक्ट हो जाती है तो फिर आपकी ऑटोमेटिक जो दूसरी वाली हाइपोथेसिस है वो आपकी एक्सेप्ट हो जाएगी, है ना। तो आप इस तरीके से हाइपोथेसिस को टेस्ट करते हो, ठीक है। हाइपोथेसिस टेस्टिंग जो है वो काफी इंपॉर्टेंट पार्ट है आपकी रिसर्च का, इसको हम डिटेल में देखेंगे जब हम रिसर्च एप्टीट्यूड की क्लासेस लेंगे तब, ठीक है। और फिर सेवन स्टेप होता है आपका रिसर्च की रिपोर्ट बनाना, यानी कि अब आपने जो पांच सालों के अंदर कुछ भी किया है अपनी रिसर्च से रिलेटेड, है ना, आपने जो डेटा कलेक्ट किया है, जो भी आपको इन्फॉर्मेशन मिली है, जो भी आपने हाइपोथेसिस बनाई थी उसको आपने टेस्ट किया था, उसका जो भी रिजल्ट आया था उसको आप क्या करोगे, रिसर्च की रिपोर्ट के अंदर प्रेजेंट करोगे कि भाई मैंने अपने पांच सालों में ऐसे ऐसे रिसर्च करी, इससे मैंने ये हाइपोथेसिस बनाई, ऐसे टेस्ट करा और अब इसका ये रिजल्ट आया। तो जो आपकी प्रॉब्लम थी उसका क्या सोल्यूशन निकल के आया, क्या रिजल्ट निकल के आया, वो आप बताते हो अपनी रिसर्च की रिपोर्ट के अंदर। अब रिपोर्ट लिखने के भी अलग-अलग तरीके होते हैं, अलग-अलग स्टाइल्स होती है। एपीए स्टाइल होती है, एमएलए स्टाइल होती है, शिकागो स्टाइल होती है, है ना। ये सब क्या है, रेफरेंसिंग की स्टाइल्स है कि आप अपनी रिसर्च रिपोर्ट को किस स्टाइल में लिख सकते हो। तो इस वाले स्टेप को भी, सेवन स्टेप को भी हम जब हमारी रिसर्च एप्टीट्यूड की क्लासेस लेंगे तब हम डिटेल के अंदर देखेंगे। लेकिन इस वीडियो में मेरा ये पर्सपेक्टिव था कि मैं आपको एक ओवरव्यू दे दूं कि सेवन स्टेप्स बेसिकली होते क्या हैं। आपको एक जानकारी होनी चाहिए कि रिसर्च के कितने स्टेप्स होते हैं। तो टोटल सेवन स्टेप्स होते हैं, ठीक है। सबसे पहले हम क्या करते हैं, प्रॉब्लम को फॉर्मुलेट करते हैं, फिर हम लिटरेचर रिव्यू करते हैं, फिर हम थर्ड वाले में क्या करते हैं, हाइपोथेसिस बनाते हैं, फोर्थ में क्या करते हैं, रिसर्च की डिज़ाइन बनाते हैं यानी कि प्लानिंग बनाते हैं, फिफ्थ में क्या करते हैं, डेटा को कलेक्ट करते हैं, सिक्स्थ में क्या करते हैं, उसी डेटा को एनालाइज करते हैं और हाइपोथेसिस की टेस्टिंग करते हैं, और सेवन स्टेप में हम क्या करते हैं, रिसर्च की रिपोर्ट बनाते हैं, ठीक है। तो अब आपको पता चल गया कि सेवन स्टेप्स क्या होते हैं और इन स्टेप्स के अंदर हम मेजरली क्या करते हैं। तो इन सातों ही स्टेप्स को अब हम डिटेल में देखेंगे हमारी रिसर्च एप्टीट्यूड की क्लास के अंदर, ठीक है। तो I hope आपको आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। सेवन स्टेप्स ऑफ रिसर्च आपको अच्छे से समझ में आए होंगे, आपको एक ओवरव्यू मिल गया होगा कि सेवन स्टेप्स कौन-कौन से होते हैं रिसर्च के अंदर। जिन बच्चों को ऑलरेडी पता होगा ये सेवन स्टेप्स, उनका एक बार रिविजन हो गया होगा मेरी वीडियो को देख के। जिन बच्चों को नहीं पता होगा उनको एक ओवरव्यू मिल गया होगा कि रिसर्च के कितने स्टेप्स होते हैं और कौन-कौन से स्टेप्स होते हैं और उन स्टेप्स के अंदर हम बेसिकली करते क्या हैं, है ना। तो I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगे तो उसको लाइक एंड शेयर कर देना, टेलीग्राम को भी ज्वाइन कर लेना, ठीक है। Thank you.